फ्रेंड्स, मैं हूं राजन, आप देख रहे हैं हमारा न्यू चैनल RD boutique. आज मैं आप सभी लोगों को इस कपड़े से पोटली बैग बनाने के लिए बता रहा हूं। अब ये पोटली बैग क्या है, इसको बना करके आप अपना मोबाइल फ़ोन्स वगैरह जो है आसानी के साथ इसमें रख पाएंगे। जैसा कि आपने फ़ोटो में देखा, तो सेम उसी तरह से इसको बनाना कैसे है ये आज के वीडियो में पूरा देखेंगे। वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना, पसंद आए तो लाइक करें, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे कि हमें कपड़ा कितना चाहिए। तो लंबाई और चौड़ाई मैं सबसे पहले इसकी बता देता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे हमने कितना चौड़ा कपड़ा लिया, नौ इंच चौड़ा है। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, मैं जो साइज़ बता रहा हूँ इसके लिए आप नौ इंच का कपड़ा लेंगे। और उसके बाद लंबाई मैं डबल फोल्ड में बता देता हूँ। तो इसको सबसे पहले हम डबल फोल्ड कर लेंगे। ये इस तरह से इसको मोड़ लेना है पहले। अब देखते हैं इसको नाप करके ये कितना इंच आ रहा है। तो ये आ रहा है हमारा लगभग पंद्रह इंच का। तो पंद्रह इंच लंबाई और नौ इंच चौड़ाई, डबल फोल्ड में पंद्रह इंच की लंबाई, मतलब टोटल इसकी लंबाई कितनी होगी, तीस इंच की। तीस इंच लंबा और नौ इंच चौड़ा हमें कपड़ा चाहिए। इसके बाद देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है। यहाँ पर हम यूज़ करेंगे फ्रेंड्स फोम का। ये फोम आपको आसानी से किसी भी थ्रेड हाउस या फैंसी स्टोर पर मिल जाएगा। ये पाँच इंच हमें लंबाई चाहिए, पाँच इंच का यहाँ पे काट देंगे और चौड़ाई भी हमें पाँच इंच की ही रख लेना है, ये इस तरह से। और उसके बाद कर देंगे इसकी कटिंग। तो इतना बड़ा हमें फोम चाहिए, ये हम इसको नीचे में लगाएंगे। कैसे लगाना है, कैसे ये बनेगा, वीडियो पूरा देखिएगा, आप सभी लोगों को क्लियर ये समझ में आ जाएगा। इस प्रकार से इसको मोड़ करके यहाँ पर हमें कर देना है कटिंग, थोड़ा सा गोलाई देने के लिए। तो ये हमने गोल बना लिया। देखिए सिर्फ इस तरह से मोड़ करके आप काटेंगे, पूरा गोल शेप आ गया। अब हम एक कपड़े का यूज करेंगे। इस कपड़े के ऊपर में ये फोम को रखना है, एक एक्स्ट्रा कपड़ा और ले लेना है, उसके ऊपर इस तरह से पलटा करके रख देंगे। ये हो गया। इसके बाद हम इसमें चला लेंगे सिलाई। तो अब मशीन के प्रयोग करने के लिए यहाँ पर हम इसको रखेंगे नीचे मशीन पे, और उसके बाद इसमें हमें सिलाई चला लेना है बिल्कुल किनारे किनारे। आप अनुमान लगा करके कि फोम कहाँ तक है उस हिसाब से इसमें पूरा गोल सिलाई चला लेंगे। ध्यान रहे कि फोम में सिलाई पकड़नी चाहिए।
इतना करने के बाद यहाँ पर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी हमें कर देनी है कटिंग। तो ये इस तरह से हम इसको काट लेंगे। ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है उन लोगों के लिए जिनके घर पे मोबाइल का सिग्नल नहीं आता है और वो लोग चाहते हैं कि मोबाइल को थोड़ा ऊंचाई पर रखें, तो इसका उपयोग करके वो लोग अपने मोबाइल फ़ोन को ऊंचाइयों पर रख सकते हैं। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको मोड़ करके ये इस तरह से हमें कट लगा लेना है सेंटर का। यहाँ पर एक कट और नीचे भी, तो ये दो कट लगाएंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर इस तरह से एक और कट लगा लेना है। अब क्या हुआ, ये चारों तरफ हमने छोटे-छोटे कट्स लगा दिए हैं। उसके बाद ये जो कपड़ा हमने अभी इंची टेप से नाप करके रखा है, इस कपड़े को चार फोल्ड करना है। दो फोल्ड में तो ये है ऑलरेडी, इसको एक बार और फोल्ड करेंगे तो ये चार फोल्ड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर भी एक छोटा सा कट लगाएंगे और अब देखते हैं आगे इसकी सिलाई कैसे करनी है। अभी तक आपने हमारे मेन चैनल दिलीप टेलर्स एंड बुटीक पर विजिट नहीं किया है तो यूट्यूब पर सर्च करें या फिर डिस्क्रिप्शन पे लिंक चेक करें और हमारे मेन चैनल को भी सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें। इसको बहुत ही सिंपल तरीके से देखते हैं फ्रेंड। सबसे पहले मैं यहाँ पे बता देता हूँ, रस्सी लगाने के लिए हमें इसको मोड़ना पड़ेगा। ये किनारे से ये इस तरह से मोड़ेंगे जैसे हम सलवार बनाते वक्त कमर बेल्ट के लिए मोड़ते हैं। ये किनारे से हमने मोड़ दिया और इधर भी उसी तरह से मोड़ना है। तो ये हमने दोनों किनारे को सबसे पहले मोड़ा। तिरछा मोड़ते हैं इसको सलवार बनाने के लिए, आप सभी लोग जानते होंगे, तो उसी तरह से इसको मोड़ना है। और फिर ये जो कमर बेल्ट के लिए हम मोड़ते हैं रस्सी लगाने के लिए, वैसे इसको मोड़ करके सिलाई लगा लेना है। यहाँ पर ज़्यादा चौड़ा मोड़ने की आवश्यकता नहीं है, रस्सी निकल जाए इतना आपको मोड़ना है। तो ये हमने पूरा इसको मोड़ लिया। ऊपर हम रस्सी वाला बनाएंगे इसलिए हम इस तरह से इसको कर रहे हैं। इसके बाद देखिए ये तो हमने इसको पूरा मोड़ लिया और फिर हम इसको कर लेंगे ये वापस से डबल फोल्ड और उसके बाद इस तरह से एक बार और मोड़ लेना है। तो ये चार फोल्ड हो गए। हल्का सा क्रीज लगा लेंगे। क्रीज लगाने के बहुत से बेनिफिट होते हैं। अब यहाँ पर देखिए प्लेट्स हमें डालनी है, चुन्नट इसको बोलते हैं। तो ये इस तरीके से हम यहाँ पर बिल्कुल बारीक बारीक चुन्नट यहाँ पर हमें लगाने हैं, पतले चुन्नट।
तो ये इस प्रकार से जो है हम इसको पूरे चुन्नट्स लगा लेंगे। यहाँ पर एक कट लगा हुआ है तो इस कट तक हमें चुन्नट लगाने हैं। अब आगे बढ़ते हुए यहाँ पर देखेंगे तो ये हमने लगा लिया पूरा चुन्नट। यहाँ पर एक छोटा सा कट है, लगभग दोनों तरफ एक एक इंच छोड़ करके हमने ये चुन्नट्स लगाए हैं। वैसे ही यहाँ पर बीच में एक और चुन्नट डालेंगे और ये इन्हीं चुन्नटों को दोहराना है। यहाँ पर आपको अलग से चुन्नट डालने की आवश्यकता नहीं है। ऊपर से ऑलरेडी मुड़ा हुआ है तो इन्हीं चुन्नटों को दोहराते हुए यहाँ पर एक सिलाई हमें चला लेना है बस। तो दो सिलाई के बाद यहाँ पर तीसरी सिलाई चलाएंगे और अब यहाँ पर चुन्नटों को कर देना है उल्टा, ये इस तरह से दिशा इसका उल्टा कर देना है। इसमें लुक बहुत ही अच्छा आएगा। सीधा भी रख सकते हैं लेकिन उल्टा रख देंगे तो ये एक डिज़ाइनर चुन्नट्स हो जाएंगे और अच्छा लुक इसमें आपको मिलेगा। तो ये इस तरीके से आप लगा सकते हैं इसमें चुन्नटें। और इसके बाद हम इसमें यूज करेंगे लेस का। अगर और इसमें थोड़ा सा डिज़ाइन देना चाहें तो, नहीं तो फिर आवश्यकता नहीं है। तो ये हमने दो लाइन की यहाँ पर लेस लगा दी है फ्रेंड्स। ये आपकी चॉइस रहेगी, अगर लगाना है तो, नहीं लगाना है तो आप इसको सिंपल भी बना सकते हैं, दोनों पे ही अच्छा लुक आएगा। अब इसको हम साइड से जॉइंट करेंगे, ऐसे मोड़ना है और यहाँ पर बस ध्यान इतना रखेंगे कि ये जो हमने रस्सी लगाने के लिए बनाया हुआ है इसको छोड़ते हुए ऊपर को हल्का सा छोड़ना है ताकि रस्सी हमारी बाहर निकल जाए और उसके बाद इसको हम चला देंगे यहाँ पर सिलाई। तो ये इस तरीके की सिलाई यहाँ पर डबल सिलाई कर लेंगे मजबूती के लिए।
इसके बाद जो हमने नीचे का बॉटम तैयार किया हुआ है ये फोम से, तो इसको हमें यहाँ पर अटैच करना है। पहले देख लेंगे बराबर आ रहा है कि नहीं, ये बिल्कुल बराबर आ रहा है। तो इसको फिट करने के लिए तरीका यहाँ पर देखेंगे, ये इस प्रकार से इसको रखना है और यहाँ पर बिल्कुल किनारे किनारे ये सिलाई चलेगा। इसी में बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं, इसको ध्यान से देखिएगा। ये इस प्रकार से रख करके हमें इसमें सिलाई चलाना है। पहले बराबर आप रख करके देख लेंगे जमा करके, क्योंकि ये दिखने में बहुत ही छोटा चीज़ है लेकिन आसानी से बनेगा नहीं। आप लोग इसको ट्राई करके ज़रूर देखें, समझ में ना आए तो वीडियो को दो बार तीन बार देखें और वीडियो देख करके ही बनाने का प्रयास करें, तो ये आपसे निश्चित रूप से बन जाएगा। तो इस तरीके से इसको किनारे किनारे हमें पूरा गोल सिलाई यहाँ पर लगाना है। उसके बाद इसको मैं पलटा करके दिखाऊंगा कि ये किस तरह का लुक यहाँ पर आएगा। यहाँ पर भी तो चाहें तो मजबूती के लिए डबल सिलाई यहाँ पर चला सकते हैं। इसमें आप जो भी रखेंगे वो सुरक्षित रहे, इसके लिए आप इसको मजबूती के साथ तैयार करेंगे। तो ये इस तरीके से हमने इसमें चला दिया पूरा सिलाई। अब ये फिट हो गया है तो इसको देखते हैं पलटाने के लिए। तो ये इस तरीके से जो है पलटेगा। उसके बाद जो है हमारा पोटली बैग तैयार है। अब क्या करेंगे, इतना करने के बाद अब फ्रेंड्स हम इसमें एक पतला रस्सी लगाएंगे। ये रस्सी आप आसानी के साथ बना सकते हैं। ये मैंने अपने मेन चैनल दिलीप टेलर्स एंड बुटीक पर बताया भी है आप सभी लोगों को। तो ये रस्सी आप बना करके इसमें लगा देंगे। बिना रस्सी से भी हम पोटली बैग बना सकते हैं। ये रस्सी वाले पैटर्न का है, इसको बहुत से तरीक़ों से बनाया जा सकता है। मैंने एक सैंपल आप सभी लोगों को दिया कि इस तरह से आप बना सकते हैं। उसके बाद आप अपना दिमाग लगा करके इसको जैसा भी डिज़ाइन चाहें उस तरीके से इसको बनाया जा सकता है। तो रस्सी लगाने के बाद देखिए फ्रेंड, जब हम दोनों रस्सियों को पकड़ के इस तरह से इसको खींचेंगे तो ये जो है बंद हो जाएगा, ये इस प्रकार से। अब आप देख सकते हैं इस पोटली बैग का पूरा लुक। इसको मैंने थोड़ा सा बड़ा साइज में बना करके बताया ताकि सभी लोगों को समझ में आए। आप साइज को अपने हिसाब से छोटा बड़ा रख सकते हैं। इस तरीके का जो पर्स है आजकल लड़कियां पकड़ के घूमती भी हैं, तो इसके यूजेस बहुत सारे हैं। आप जैसे भी चाहें इसको यूज़ कर सकते हैं। हाथ से लटकाने वाला भी इसको बनाया जा सकता है।
उम्मीद है आप सभी लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।